नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PROFIT STUDY में। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि एक नया अप्रेंटिसशिप का भर्ती का जो नोटिफिकेशन है वो फाइनली रिलीज़ कर दिया गया है। अगर टोटल पोस्ट का बात किया जाए तो 1500 यहाँ पे पोस्ट रिलीज़ किया गया है। ठीक है, कौन-कौन से लोग आवेदन कर सकते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर यहाँ से आप अप्रेंटिसशिप करते हो तो Permanent जो रिक्रूटमेंट आता है, Permanent जो भर्ती आता है, उसमें, उसमें आपको अच्छा खासा यहाँ पे बेनिफिट जो है देखने वाला है। तो वीडियो के आगे फाइनली हम देखेंगे कि किस डिवीजन की तरफ से अप्रेंटिसशिप का भर्ती का नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है, क्या सिलेक्शन प्रोसेस है, एग्जाम के बेस पे सिलेक्शन होगा या फिर डायरेक्ट मेरिट बनेगा जैसे आपका रेलवे में बन-, बनता है, स्टाइपेंड आपको कितना दिया जाएगा, ट्रेनिंग आपका क-, कब से शुरू हो सकता है। ठीक है, तो सारा डिटेल आज की इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। तो चलिए करते हैं वीडियो की शुरुआत। उससे पहले जो लोग भी चैनल पर फर्स्ट टाइम आए, सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल बटन ऑन कर दीजिएगा ताकि हर लेटेस्ट अप्रेंटिसशिप का भर्ती का नोटिफिकेशन का अपडेट आप सभी तक पहुंचते रहे। डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिलेगा, जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। छोटे मोटे अपडेट वीडियो वगैरह आपको वहाँ पे भी कंटिन्यू अपडेट मिलते रहते हैं। वीडियो को लाइक करके सभी ग्रुप में शेयर कर दिया। तो सीधे चलते हैं हम इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे। तो देखिए, ये जो अप्रेंटिसशिप का भर्ती का नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है, इसमें ITI पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। हालांकि यहाँ पे कुछ ही ट्रेड वालों को मौका दिया गया है। अगर बात करेंगे कि ये किस डिपार्टमेंट की, की तरफ से रिलीज किया गया है, तो आप सभी देख सकते हैं कि Punjab state power corp-, corporation limited की तरफ से अप्रेंटिसशिप का भर्ती का नोटिफिकेशन रिलीज किया गया। ये जो नोटिफिकेशन रिलीज किया गया 24/2/2023 के डेट में रिलीज किया गया है। और यहाँ जो भी इंपॉर्टेंट डिटेल्स वगैरह है वो सारा कुछ आपको मेंशन कर दिया गया है कि start date of receiving online application, तो इसका जो फॉर्म है आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। 27 तारीख से इसका जो लिंक है वो एक्टिव हो जाएगा। उसके बाद अगर बात करें लास्ट डेट क्लोजिंग डेट का, तो 27/3/2023 मतलब 27 मार्च तक यहाँ पे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या बताया गया है और सारा आपको बताएंगे कि अप्रेंटिसशिप करने के बाद आपको कहां-कहां बेनिफिट देखने को मिल सकता है। Punjab state power corporation limited, a power generating and distributing organisation of government of Punjab, is inviting application from the candidate who have complete ITI in the wireman slash electrician trade. तो यहाँ पे देखिए दो ट्रेड वालों को मौका दिया गया है आपका कौन कौन सा, वायरमैन और electrician trade, for apprenticeship in lineman trade against the seat as per the table 1 below. तो सोचिए सिर्फ दो ट्रेड के लिए यहाँ पे 1500 से भी ज़्यादा सीट यहाँ पे रिलीज किया गया है। तो यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट यहाँ से आराम से अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं और अप्रेंटिसशिप करने के बाद यहाँ पे आपको आने वाला टाइम में Permanent रिक्रूटमेंट में भी आपको बेनिफिट देखने को मिलेगा। देखिए अप्रेंटिसशिप आपको वहीं से करना चाहिए जिसमें आने वाला टाइम में फ्यूचर में आपको वहाँ से जो भी रिक्रूटमेंट आता है या तो उसमें आपको कोटा मिले जैसे रेलवे में मिलता है, या फिर आपका वहाँ पे अप्रेंटिसशिप के बेस पे ही आपका Permanent रिक्रूटमेंट निकाला जाता है। उसी डिपार्टमेंट से आपको कोशिश करना है अप्रेंटिसशिप करने का।
उसके बाद आपको यहाँ पे बताया गया है कि कितना कितना सीट किस कैटेगरी में है। जनरल का अगर बात करेंगे तो 904 सीटें सबसे ज़्यादा, एससी में बात करेंगे तो 371, बीसी में बात करेंगे तो 148 मतलब 148। उसके बाद अगर पीडब्ल्यूडी वगैरह से बात करते हैं तो यहाँ पे देख लीजिए 77 है, जिसमें से आपका 18 जो है वो आपका प्रीवियस सेशन में है, जो अप्रेंटिसशिप में स्टूडेंट नहीं मिल पाए थे, तो अठारह सीट प्रीवियस भर्ती से भी यहाँ पे लिया गया है इक्कीस बाईस का, ठीक है। तो यहाँ टोटल देख लीजिए बाईस तेईस के अंतर्गत पच्चीस पंद्रह सौ यहाँ पे पोस्ट रिलीज किया गया है। उसके बाद वहाँ इंपॉर्टेंट डेटेज वगैरह के बारे में बताया गया है। तो सबसे पहले ये नोटिफिकेशन जानना बहुत जरूरी है कि only Punjab resident domicile candidate and will be considered, तो सिर्फ पंजाब वाले कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आपको बोला गया है कि पंजाब डोमिसाइल इशू ऑन और आफ्टर एक एक दो हज़ार तेईस, तो ये सारा क्राइटेरिया को आपको देखते हुए यहाँ पे जो फॉर्म है वो अप्लाई करना है। चलिए, जो सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन आता है आपका इसेंशियल क्वालिफिकेशन का, जिसमें आपको बताया गया है कि candidate must have done ITI in wireman और इलेक्ट्रीशियन ट्रेड, ठीक है। तो आपके पास वायरमैन और इलेक्ट्रीशियन का अगर ट्रेड है तो आप इसके लिए एलिजिबल है, आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। एनसीवीटी एससीवीटी दोनों तरह के छात्र जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आपको स्टाइपेंड के बारे में बताया गया है, तो यहाँ पे उन्नीस सौ बानवे के तहत आपको अप्रेंटिसशिप एक्ट उन्नीस सौ इकसठ के तहत आपको सतहत्तर सौ रुपया पर मंथ जो है आपको स्टाइपेंड दिया जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए नॉलेज ऑफ पंजाबी, पंजाब मतलब पंजाबी का आपको नॉलेज वहाँ पर होना चाहिए, पंजाबी लैंग्वेज का आपका नॉलेज होना कंपलसरी है। उसके बाद एज लिमिट का बात करें तो एज लिमिट आपको यहाँ पे देखिए देखने को मिल रहा कि आपका as, as per apprenticeship act उन्नीस सौ इकसठ and apprenticeship rule nineteen ninety two as amended from the time to time the minimum age on the एक दो दो हज़ार तेईस, मतलब एक फरवरी को मिनिमम एज आपका for eligibility of this apprenticeship training is eighteen year, कम से कम आपका अट्ठारह साल होना चाहिए। यहाँ पे सोलह और सत्रह वाले कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते हैं। जैसे रेलवे में क्या होता है कि पंद्रह से चौबीस मांगा जाता है, पर इसमें आपको मिनिमम अट्ठारह बोला गया है, अट्ठारह से कम वाले कैंडिडेट यहाँ पे फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पे जो आपका सिलेक्शन होगा एग्जाम के थ्रू होगा, स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन देख लीजिए, टोटल आपका सौ क्वेश्चन होगा, सौ नंबर का आपको एग्जाम के तहत आपका सिलेक्शन होने वाला है। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट नहीं है, डायरेक्ट मेरिट इसमें नहीं बनेगा, आपका नंबर से इसमें कोई भी लेना देना नहीं है, आप एग्जाम क्वालिफाई करोगे तो ही आपका अप्रेंटिसशिप के रूप में सिलेक्शन हो पाएगा। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आपको बीस परसेंट, कम से कम आपका सौ में से अगर आप बीस नंबर लाइएगा तो यहाँ पे आप क्वालिफाई क्वालिफाइंग नेचर में आ जाओगे। बाकी अकॉर्डिंग टू सीट यहाँ पे जैसा है उसके तहत आपको यहाँ पे कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है। तो आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा चाहो यहाँ पे क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हो और उतना ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे हाई स्कोर आप करोगे तो उतना ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे चांस बनता है कि आपका सिलेक्शन यहाँ पे अप्रेंटिसशिप के तौर पे किया जाए। अबाउट द टेस्ट देखिए सारा टेस्ट वगैरह के बारे में आपको यहाँ पे बताया गया, फाइनल लिस्ट कैसे प्रिपेयर होगा वहाँ पे आपको बताया गया है। तो सारा यहाँ पे जो बेस्ड है वो आपको एग्जाम के बेस्ड पे ही आपका रिक्रूटमेंट रखा गया है।
चलिए आपका ट्रेनिंग वगैरह के बारे में बता देते हैं। तो आपका जो पीरियड ऑफ अप्रेंटिसशिप है वो आपका एक साल का अप्रेंटिसशिप आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे एप्लीकेशन फीस भी देना है। तो देख लीजिए कितना कितना एप्लीकेशन फीस लग रहा है। जनरल वाले जितने कैंडिडेट है एप्लीकेशन फीस आपका तीन सौ छप्पन है और अठारह परसेंट जी एस टी आपका अलग से लग गया, तो चौंसठ रुपये जी एस टी का हो गया, चार सौ बीस रुपये आपका जनरल का। एस सी का बात करेंगे तो दो सौ अस्सी, बी सी का बात करेंगे तो आपका चार सौ बीस और पी डब्ल्यू डी का बात करेंगे तो दो सौ अस्सी। मतलब यहाँ से किसी भी कैटेगरी वालों के लिए राहत की खबर नहीं है, सभी को यहाँ पे एप्लीकेशन फीस का भुगतान करना पड़ेगा। रेलवे में क्या होता है कि अगर आप जनरल और ओबीसी से हैं तो सिर्फ आपका सौ रुपया लगता है, बाकी किसी से भी एप्लीकेशन फीस नहीं लिया जाता है। पर इसमें आपका वैसा नहीं है, हर कैटेगरी के तबके के लोग को वहाँ पे एप्लीकेशन फीस का जो भुगतान है वो आपका करना पड़ेगा। जब आपका सारा कुछ हो जाएगा तो यहाँ पे आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो भी आपको साइन करना पड़ेगा, जो आपको मेल के माध्यम से या फिर नैप्स पोर्टल पर इसके रिगार्डिंग आपको अपडेट दिया जाएगा। जो भी इसका टर्म एंड कंडीशन है उसको आपको अच्छे से यहाँ पे फुलफिल कर लेना है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि इसका जो फॉर्म अप्लाई होगा वो ऑनलाइन माध्यम से अप्लाई करना है। अगर आप ऑफलाइन वगैरह से अप्लाई कर सकते हो तो आपका फॉर्म जो यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया जाएगा। सिर्फ एक ही मीडियम है यहाँ पे ऑनलाइन। और यहाँ पे देखिए आपका रजिस्ट्रेशन लिंक भी आपको यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। इस लिंक पे क्लिक करके आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, अपना फॉर्म को कंप्लीट कर सकते हो। अगर आपको किसी भी तरह का डाउट है तो हेल्पलाइन नंबर भी यहाँ पे जारी किया गया है। ये देखिए आपका हेल्पलाइन नंबर है, जो सुबह दस बजे से शाम के छः बजे तक आप यहाँ पे कॉन्टैक्ट करके जो भी आपका डाउट है उसे डाउट को अपना क्लियर कर सकते हो। तो ये फाइनली इन्फॉर्मेशन था जो आपका यहाँ पे Punjab state corporation power corporation limited की तरफ से आपका रिलीज किया गया था। टोटल यहाँ पे पंद्रह सौ सीटें हैं। तो यहाँ से भी आप अप्रेंटिसशिप कर सकते हो, यहाँ से भी अच्छा खासा रिक्रूटमेंट निकाला जाता है, जो आपको अप्रेंटिसशिप वालों को वहाँ पे प्रेफरेंस दिया जाता है या फिर उन्हें डायरेक्ट कोटा के तहत यहाँ पे बुलाया जाता है। तो आज के लिए इतना ही। बाकी इसके रिगार्डिंग जो भी आपके मन में डाउट होगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दीजिएगा ताकि रेगुलर अपडेट आप सभी को मिलती रहे। डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिलेगा, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। बहुत सारे अपडेट आपको कंटिन्यू वहाँ पर भी दिए जाते हैं। तो आज के लिए इतना ही, बाकी जय हिंद जय भारत।